वुल्मर हैंटन शहर में एक हैरान करतीने वाला मामला सामने आया है यहां एक 42 साल की महिला 15 साल के स्कूली शात्र के बच्चे की मा बन गई यह तस्वीर है हेलन काट्राइट की एक 42 साल की महिला जिसने अपने स्टूडेंट के साथ संबंध मना कर उसके बच्चे को जन्म दिया यह बात सुनने में जितनी घिनावनी है इसके बीचे की कहानी भी उतनी ही शर्म सार करने वाली है मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक हेलन के पहले ही दो बच्चे थे 42 साल की हेलन को जब कोट में पेश किया गया तो कोट का कहना था कि यह संबंध सरासर गलत है इसके लिए कोट ने महिला टीचर को ही जिम्मदा ठहराया आपको बता दे कि इस महिला ने पोलिस की पूछताच में ये भी कबूला था कि उसे पता था कि लड़का नाबालिक है फिर भी उसने शारेरिक संबंध बनाए और बच्चे की मा भी बनी ये दोनों काफी लंबे समय से आपसी सहमती से संबंध में थे मगर इस बात की जानकारी स्कूल स्टाफ और बाकी लोगों को तब पता चली जब हैलन प्रेगनेंट हुई और बच्चे को जन दिया कोट ने इस मामले में हैलन को फटकार लगाते हुए 10 साल तक सेक्स ओफेंडर की लिष्ट में डाल दिया है साथी कोट ने ये भी कहा है कि 2 साल तक पुलिस उस पर नजर रखे ताकि इस बात का पता रहे कि वो दोबारा भविश्य में इस तरह का काम न करे